Hello guys, welcome back to another video. Guys आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इतना electronic का सामान दिखाने वाला हूं कि आप लोग सोच सकते हो कि मेरे कितना ज़्यादा सामान लेके आया हूँ, कितना ज़्यादा खर्चा हुआ होगा। मैं इतना सारा electronic का सामान क्यों लाया हूँ आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा, इसलिए इस वीडियो को एंड तक। तो गाइस अगर आप लोग electronic में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट रखते हो तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe कर लो, क्योंकि यहाँ पर इसी तरह की वीडियोस आने वाली हैं electronics से रिलेटेड। तो हम आपको बहुत सारे अपडेट देने वाले हैं और बहुत सारी नॉलेज देने वाले हैं और काफ़ी सारे experiment भी करेंगे, इसलिए हमारे चैनल को subscribe कर लो। अब मैं इतना सारा electronic सामान ऑफलाइन मार्केट से लाया हूँ, अगर आप लोगों को भी परचेस करना है तो मैं आप लोगों को दुकान का नाम भी बता दूंगा, बाकी सब कुछ डिटेल आपको वीडियो में मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम सबसे पहली चीज़ से स्टार्ट करते हैं, जो कि सबसे पहली चीज़ होती है हमारी soldering iron. तो गाइस ये सिरॉन कंपनी का soldering iron है जो कि 60 वाट का है। अगर आप लोग बिल्कुल नए हो, प्रोफेशनल नहीं हो तो इस soldering iron को नहीं लेना, ये प्रोफेशनल के लिए होता है। और ये 60 वाट का बहुत ज़्यादा हैवी soldering iron है। इसकी अगर वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, जाकर देख लेना। मैंने इसकी वीडियो पहले ही बना रखी है। फिलहाल इसका भी ये डिब्बा है, मैंने इसको यूज़ कर लिया है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो मेरे को ऑफलाइन मार्केट में ये दो सौ रुपये का मिल गया था। अगर आप लोगों को परचेस करना है तो आप लोग कर सकते हो किसी भी दुकान से, दो सौ रुपये से ज़्यादा मत देना। और ऑनलाइन परचेस करना है तो भाई आपकी मर्जी, फिलहाल चार सौ पाँच सौ रुपये के आसपास आपको देखने को मिलेगा। और नेक्स्ट चीज़ आती है गाइस, ये मेन चीज़ होती है ये प्लायर। ये प्लायर पाई कंपनी का है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी कंपनी है। तफाड़िया जैसी तो नहीं है लेकिन पाई से काम चल जाता है आराम से, काफ़ी ज़्यादा अच्छी कंपनी है। ये मैंने परचेस करा, ये मेरे को नब्बे रुपये का मिला है और ये नंबर के हिसाब से आता है, ये नौ सौ आठ नंबर का है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अभी मैंने इसको अनबॉक्स नहीं करा है, इसकी unboxing वीडियो अलग से आएगी शॉर्ट में, आप लोग उसको ज़रूर देख सकते हो। और नेक्स्ट आपको दिख रही होगी ये बड़ी सी मोटर, ये पाँच सौ पचपन नंबर की मोटर है और ये काफ़ी ज़्यादा आरपीएम होते हैं, इसमें दो हज़ार के आसपास आरपीएम होता है। ये बारह वोल्ट से ऑपरेट होती है। अब इसका मैं एक project बनाने वाला हूँ, आपको जल्दी देखने को मिलेगा, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ चैनल को subscribe कर लो, एक बहुत अच्छा project बनाने वाला हूँ। और फिर हम आपको नेक्स्ट चीज़ दिखाते हैं। नेक्स्ट चीज़ ये है, ओ सॉरी ये तो गिर गया। नेक्स्ट आपको ये एक कटर देखने को मिलेगा, इससे आप वायर भी काट सकते हो और वायर को वायर को छील भी सकते हो, ये दो काम में आता है। और ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का, ये मेरे को सिक्सटी फाइव रुपीज़ के आसपास मिला है। अब मेरे को एग्जैक्ट सब चीज़ की प्राइसिंग नहीं पता है, लेकिन हाँ आपको मैं स्क्रीनशॉट साइड में बाद में दिखा दूंगा पर्चे का पूरा। तो इसको भी साइड में रख देते हैं। और फिर ये है मेन चीज़ गाइस, ये जीरो पीसीबी इसको बोलते हैं। और ये मैंने बहुत सारे पीस लिए हैं, लगभग इसके हो गए हैं एक दो तीन चार पाँच, इसके बीस पीस हो गए। ये दस रुपये पीस मिलता है, तो लगभग दो सौ रुपये के आसपास मिले थे मेरे को ये। और इसमें आप किसी भी मतलब सर्किट को बना सकते हो, electronic सर्किट को इसमें आराम से सोल्डरिंग कर सकते हो। ये मैंने ले लिए हैं क्योंकि बहुत सारे project बनाने वाला हूँ।
तो गाइस नेक्स्ट जो हमारी चीज़ आती है वो आती है ये नाइन वोल्ट की बैटरी का डिब्बा। अब ये मैंने पूरा डब्बा तो परचेज नहीं करा था क्योंकि मेरा ज़्यादा बजट नहीं था। फिलहाल मेरे को पूरे के रेट में ही मिल गया। इसमें आपको पाँच बैटरी देखने को मिलेंगी। वैसे टोटल दस का आता है, मैंने पाँच परचेस करी है और इसका पूरा डब्बा एक सौ चालीस पचास रुपए के आसपास आता है। हर जगह का मार्केट का रेट अलग है। अगर आप इसको ऑनलाइन परचेस करोगे तो नब्बे रुपए की एक बैटरी देखने को मिलेगी आपको, नब्बे रुपए के आसपास इसकी एक बैटरी देखने को मिलेगी। पूरा डिब्बा तो भाई मतलब कुछ ही मत पूछो कितने का बेचते हैं ये लोग, ऑनलाइन में बहुत ज़्यादा लूटते हैं। और नेक्स्ट गाइस हमारे ये दो बजर हैं, मैंने 12 वोल्ट से 5 वोल्ट के बीच में किसी से भी चला सकते हो आप लोग इसको। और ये दो बजर मैंने किसी project के लिए लिए हैं, आपको जल्दी उनकी वीडियो देखने को मिलेगी। ये टूटा तो नहीं, चलो सही है। और ये कुछ क्लिप हैं, ये तो आपके ज़्यादा काम के नहीं होंगे फिलहाल। हाँ आप लोग ले सकते हो, इसमें वायर और अटैच कर सकते हो और कोई स्टैंड वगैरह भी बना सकते हो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आती है वो है ये एलईडी बल्ब की एलईडीज। इसको एमसीपीसी भी बोलते हैं। ये एलईडी बल्ब में सबसे ज़्यादा ख़राब होती हैं और आप लोग अगर इसको चेंज कर देते हो तो आपकी एलईडी बल्ब फिर से जलने लगेगा जैसे पहले जल रहा था। अगर आपको इसका experiment चाहिए तो मेरे को नीचे कमेंट में बताना। फिलहाल मैंने इसके 12 पीस परचेज कर लिए थे। नेक्स्ट गाइस ये आता है हमारा ये जो यूएसबी वाले सॉकेट रहते हैं, ये है, आप लोग इसको यूज कर सकते हो लाइट्स वगैरह बनाने में। मैं तो project के लिए लाया हूँ और इसमें लगने के लिए जो साथ में एलईडी होती है वो भी है। और हाँ इसमें रज... और इसमें मेन सामान हमारा इसमें है गाइस, इस थैली में बहुत महंगा महंगा सामान है और काफ़ी ज़्यादा सामान इसी में। तो सबसे पहले आपको ओपन करके दिखा देता हूँ क्या क्या है मेरी थैली में। तो ये आपको एक प्रॉक्सिमिटी सेंसर या आईआर सेंसर इसको बोल सकते हो। इसका प्राइस आप लोग ऑनलाइन चेक करना तो बहुत देखने को मिलेगा। फिलहाल मेरे को ये फिफ्टी फाइव रुपीज़ में मिल गया था। इससे बहुत सारे project बनाऊंगा, बहुत सारे project, मतलब आप लोग को का दिल खुश हो जाएगा कि कितने project मैं इसके साथ बनाने वाला हूँ। अब पता नहीं कौन से चैनल पे वीडियो आने वाली है। ये वीडियो मतलब जो मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ मेरे को खुद नहीं पता कौन से चैनल पे अपलोड करूँ। फिलहाल जिस भी चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ आप लोग इस वीडियो को लाइक अभी से भी कर दो, क्योंकि इतना सारा सामान सिर्फ आप लोगों के लिए लाया हूँ। और हाँ, अगर दूसरे चैनल का वीडियोस देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दूसरे चैनल का, और किसी पे भी experiment आ सकते हैं। मैं अभी कंफ्यूज हूँ कौन से चैनल पे डालूँ। इसमें बहुत सारा मतलब बहुत सामान है, मैं कुछ दिखा नहीं सकता आपको। यहाँ पर एक डिसोल्डरिंग वायर मिल जाती है किसी चीज़ को डिसोल्डर करने के लिए, और बहुत सारे वैल्यूज़ के रजिस्टर हैं। और यहाँ पर बी सी पाँच सौ सैंतालीस ट्रांजिस्टर है, और ये एक सेकेंड, ये कितने माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है, 4.7 का है, 450 वोल्ट, कितना बड़ा कैपेसिटर देखो। और कुछ रोटरी स्विच हैं, और यहाँ पर एक अठहत्तर जीरो पाँच है। तो बहुत सारे चीज़ें हैं इसमें। और आपको एलडीआर देखने को मिल जाएंगे और इसमें कैपेसिटर हैं सभी वैल्यू के, प्रीसेट भी हैं और चालीस सत्रह आईसी है जिसके भी बहुत सारे experiment आने वाले, चालीस सत्रह आईसी के बहुत सारे experiment आने वाले हैं। ये सभी चीज़ें मैंने एक ही दुकान से परचेस करी थी। अभी ये आप लोग देख रहे होगे, ये गाइस ये मैंने एक दुकान से ये पांच सेल परचेस करे थे जिसमें मेरा की बहुत सारा लॉस हो गया, क्योंकि ये जो सेल है आप लोग ध्यान से अगर देखो, आप लोगों को अगर दिख जाए, एक सेकेंड आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखो ये मतलब बारह सौ एम एच का सेल है और ये मेरे को पचास रुपए का एक मिला है। मतलब पांच सेल लिए थे मैंने, पचास का एक दिया, भाई कितना लूटा है। और ये बारह सौ एम एच है और मैंने यही सेम सेल दूसरी दुकान से लिए थे, ये दो हज़ार एम एच है, ये मेरे को चालीस रुपये में पड़ गया था। इसलिए हर दुकान के रेट अलग होते हैं, तो आप लोग भी अगर कभी सामान परचेज करने चाहो तो अलग अलग दुकान से रेट ट्राई कर लेना, तभी लेना। नेक्स्ट गाइस हमारे पास ये एलईडी स्ट्रिप आती है, ये चार वोल्ट से ऑपरेट होती है। अब ये काफ़ी ज़्यादा गंदी सी आपको लग रही होगी, लेकिन यार इससे कोई दिक्कत नहीं है। ये मैं जिस दुकान से लाया था वहाँ पर इफेक्टेड पड़ी थी, यहाँ पर दो एलईडी ये और ये नहीं जल रही है, तो अंकल जी ने मेरे को दस रुपये कम में दे दी। वैसे ये पैंतालीस से पचास रुपये मीटर के आसपास आती है, ये मीटर से मिलती है, मैंने कट कर रखी है, एक मीटर है ये, तो मेरे को दस रुपये सस्ती मिल गई। मैंने कहा दो एलईडी तो ख़राब है, हम काम चला लेंगे। नेक्स्ट गाइस ये गुलाबी पन्नी में आप लोग देख रहे हो कुछ, इस ये मैंने अलग दुकान से परचेस करी थी और ये सारा सामान जो देख रहे हो ये एक ही दुकान से, ये सब इतनी चीज बस अलग दुकान से परचेस करी थी। इसमें आपको ट्रिपल फाइव आईसी देखने को मिलेगी, ये ट्रिपल फाइव जो टाइमर आईसी रहती है वो है, और कुछ कैपेसिटर है इसमें और आईसी के बेस है और कुछ नहीं है। तो उस दुकान से मैंने बस इतना ही सामान परचेस करा था, बाद में करा था, बस यही सब सामान था और कुछ तो बचा नहीं आप लोगों को दिखाने के लिए। हाँ थोड़ा बहुत और परचेस करा वो भी दिखा देता हूँ। ये देखो गाइस ये मैंने रेनबो वायर परचेस करा है जो कि दस मीटर है। बहुत सारा दुकान वाले अंकल जी पूछ रहे थे भाई इतना वायर का क्या करोगे, क्योंकि ये वायर बहुत होता है भाई, दस मीटर बहुत होता है, क्योंकि एक में इसमें छः वायर, छः सात वायर होते हैं और मतलब दस मीटर कुछ वायर हुआ ये। तो बोल रहे थे कि यार इतना वायर का क्या करोगे, आज तक कोई इतना वायर इकट्ठा नहीं लेगा। मैंने कहा यार हम तो project वाले बंदे ले जाते हैं। और ये चौदह छिहत्तर का एक बंडल परचेस करा था मैंने, इसमें कॉपर का वायर है, ये काफ़ी ज़्यादा काम में आता है। और हाँ मैं घर भर में किसी ना किसी के काम करता रहता हूँ, किस कोई ना कोई बुलाने आ जाता है, तो उसके लिए यार ये वायर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है इसकी। और ये तो बहुत वैसे भी काम में आता रहता है, तो मैंने इसका एक बंडल परचेस कर लिया था। इसका भी रेट मेरे को ऐसी एग्जैक्ट याद नहीं है, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा दे रहा हूँ अब।